Hello everyone, welcome to studybysandeeprohilla. Friends, आज की इस वीडियो में एक बार फिर से आप सबका हार्दिक स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे हरियाणा की सीईटी की अपडेट के बारे में। तो फ्रेंड्स, हरियाणा के अंदर टोटल अब तक 3.32 यानी कि साढ़े तीन लाख के आसपास तो विश्वविद्यालयों में 3.32 लाख पद रिक्त पड़े हुए हैं। तो देखिए, हरियाणा के सरकारी विभागों, बोर्डों, निगमों, विश्वविद्यालयों में टोटल 3.32 लाख यानी कि 3,32,000 पद अब रिक्त पड़े हुए हैं। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने रिक्त पदों को भरने का बीड़ा उठाया। तो देखिए, एक बहुत ही अच्छी खबर है आप सभी के लिए। तो देख लेते हैं एक बार। देखिए, हरियाणा के सरकारी विभागों, बोर्डों, निगमों, विश्वविद्यालयों में 3,32,313 पद रिक्त पड़े हुए हैं। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने इन रिक्त पदों को भरने के लिए बीड़ा उठाया है। मुख्य सचिव संजीव कौशल ने सभी विभागों, बोर्डों, निगमों और अन्य से ग्रुप ए, बी, सी, डी पदों की स्वीकृति संख्या, भरे हुए और रिक्त पदों की जानकारी मांगी थी। इसके बाद मुख्यमंत्री मनोहर लाल को उच्च स्तरीय समीक्षा बैठक में यह जानकारी दी गई। मुख्यमंत्री ने भर्ती एजेंसियों से भी भर्ती प्रक्रिया तेज करने के लिए कहा है। इसी क्रम में सीईटी की संशोधित पॉलिसी जारी करने की तिथि तय हुई है। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने पिछले साल Group C और डी पदों पर सीईटी के जरिए भर्ती करने की घोषणा की थी। पिछले साल जून में सीईटी होना था, मगर इसे एक साल लग गया। अब आगामी जून में सीईटी आयोजित होगा। National testing agency CET test आयोजित करेगी। उसके बाद Group C और डी पदों पर हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग भर्ती प्रक्रिया तेज कर देगा। सीईटी के कारण HSSC के पास आवेदकों की संख्या भी कम होगी, इसलिए जल्द भर्ती हो सकेगी। तो देखिए, आपका जो सीईटी का एग्ज़ाम है वो जून के एंड में होना कंफर्म माना जा रहा है। तो आगे देखिए, यह है ग्रुप ए, बी, सी, डी के स्वीकृत भरे और रिक्त पद। तो देखिए, यहाँ पर ग्रुप ए की पोस्ट टोटल 19,468 है, जिनमें से 8,970 भरे हुए हैं, 10,498 रिक्त पद हैं। बी के 1,13,286 टोटल पद हैं, 69,391 पद आपके भरे हुए हैं और 43,895 पोस्ट आपकी अभी भी खाली पड़ी हुई है। Group C की टोटल 4,90,367 पोस्ट हैं हरियाणा के अंदर, जिनमें से 2,83,748 पोस्ट भरी हुई हैं और 2,06,619 पोस्ट आपके खाली हैं। ग्रुप डी के लिए आपके 1,37,496 रिक्त स्वीकृत हैं और भरे हुए पद हैं आपके 66,195। तो इनमें से खाली पद हैं आपके ग्रुप डी के 71,301।
तो हरियाणा के अंदर टोटल स्वीकृत पदों की संख्या सात लाख साठ हज़ार छः सौ सत्रह है, जिनमें से अभी भरे हुए हैं चार लाख अट्ठाईस हज़ार तीन सौ चार और खाली हैं तीन लाख बत्तीस हज़ार तीन सौ तेरह। तो इन सभी पदों पर आपकी ग्रुप सी के बाद, सॉरी सी ई टी के एग्ज़ाम के बाद भर्ती प्रक्रियाएं स्टार्ट हो जाएंगी। तो हरियाणा सरकार के विभागों में की ये विभागों में की यह स्थिति, तो हरियाणा के बोर्ड और निगमों में है स्थिति। तो देख सकते हैं आप सभी कि आपके पास टोटल कितने पद हरियाणा के अंदर खाली पड़े हुए हैं। तो सी ई टी के तहत इन सभी पदों को भरा जाएगा। तो आगे देखिए, हरियाणा में Group C & D पदों की भर्ती के लिए एलिजिबिलिटी टेस्ट CET की अधिसूचना में संशोधन होगा। यानी कि जो आपकी पॉलिसी थी ग्रुप CET के एग्ज़ाम की, उसमें आपका अमेंडमेंट किया जाएगा, संशोधन किया जाएगा। तो देखिए, CET स्कोर में सामाजिक आर्थिक मानदंड के पाँच परसेंट अंक जुड़ेंगे। तो आपके जो CET का स्कोर होगा उसमें आपके सोशियो इकोनॉमिक्स के टोटल पाँच परसेंट अंक जोड़े जाएंगे। HSSC की परीक्षा में सामाजिक आर्थिक मानदंड के ढाई परसेंट अंक जुड़ेंगे, यानी कि CET के बाद आपके ढाई परसेंट अंक जोड़े जाएंगे। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन पढ़ लेते हैं एक बार। पारिवारिक आय एक पॉइंट अस्सी लाख रुपए तक सालाना वालों को ही मिलेंगे सामाजिक आर्थिक मानदंड के लाभ। CET और HSSC की परीक्षा में general को न्यूनतम पचास परसेंट और आरक्षित को चालीस परसेंट लेना जरूरी। तो देखिए, आपका इसमें वेटेज बता दिया गया है कि आपको CET में कितने परसेंट अंक लेके आना कंपलसरी है। तो general के लिए पचास नंबर लाना कंपलसरी होगा सौ में से, और चालीस परसेंट अंक लाना होगा आपको जो भी कैटेगरी है आरक्षित। तो CET की वैधता तीन साल तक होगी आपकी। अगर आप स्कोर बढ़ाना चाहते हैं तो हर साल आप अपना एग्ज़ाम दे सकते हैं और अपने स्कोर को इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं। अनुभव के अंकों के लिए एक पॉइंट अस्सी लाख रुपए तक की सालाना आय बाधा नहीं होगी। तो ये देखिए, हरियाणा सरकार के विभागों, बोर्डों, निगमों, विश्वविद्यालयों, वैधानिक संस्थाओं और प्रदेश सरकार की तरफ से संचालित अन्य एजेंसियों से Group C और D पदों पर चयन के लिए Common Eligibility Test की पिछले साल जारी अधिसूचना में संशोधन होगा। हालांकि सरकार ने अधिसूचना जारी कर दी थी, मगर अभी तक CET परीक्षा ही नहीं हुई है। नवीन नवीनतम कोई भर्ती भी नहीं हो पाई। CET पिछले साल अधिसूचित करने किसे हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने शिक्षकों समेत विज्ञापित लगभग नौ हज़ार पद वापस ले लिए थे। तो जिनको अब आपका CET के तहत भर्ती किया जाएगा। तो आगे देखिए, Group C के लिए प्लस टू और ग्रुप डी के लिए दसवीं या कम योग्यता जरूरी होगी।
तो देखिए सी टी टेस्ट के अंकों में सामाजिक आर्थिक मानदंड के पाँच परसेंट अंक जोड़कर सी टी स्कोर बनाया जाएगा। सी टी टेस्ट के अंकों में सामाजिक यानी सोशियो इकोनॉमिक्स के जो नंबर हैं आपके, वो जोड़कर ही आपका सी टी का स्कोर तय किया जाएगा। उसके बाद देखिए आपका हरियाणा निवासियों के लिए जनरल कैटेगरी के लिए पुरुष पचास परसेंट अंक पीपीपी आधार नंबर और गैर पीपीपी आधार नंबर के लिए स्टैंडर्ड रेट रहेगा। तो ये आपका स्टैंडर्ड रेट फ़िलहाल वन थाउजेंड रुपये है, बाद में सरकार इसे तय कर सकती है। तो ये आपका कैटेगरी वाइज जो ग्रुप डी और सी टी में जो आपका वेटेज रहेगा उसका ब्यौरा दिया गया है। तो फ्रेंड्स देखिए आपका यहाँ पर अधिसूचना जारी कर दी गई है कि आपके जो सी टी का एग्ज़ाम होगा उसमें संशोधन किया जाएगा। आपके सोशियो इकोनॉमिक्स के मार्क्स पाँच परसेंट जोड़े जाएंगे और सी टी के बाद ही आपकी सभी पोस्टों को भरा जाएगा। तो फ्रेंड्स एक इन्फॉर्मेशन थी जो आप सबसे शेयर करनी थी। आई होप वीडियो सबको पसंद आई होगी, तो वीडियो ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।